छब्बीस पे छह से सिचुएशन कहां पाकिस्तान ने पहुंचा दी। देखिए, जब गेंद नया था, हेल्पफुल कंडीशंस थी, एक इनएक्सपीरियंस बॉलिंग अटैक छा गया। उसके बाद जहां एक्सपीरियंस की जरूरत थी, जहां पे विकेट फ्लैट हुई, कैसे बॉल करनी है, टैक्टिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अब नई कहानी कैसे बनानी है, वहां पे पाकिस्तान फ्लैट हो गया। और ये इसी का डर था, इसलिए कि बहुत मैसिव एडवांटेज मिलना था। बारह रन की लीड जो अभी मिली है वो कहीं एक सौ बीस रन की लीड लग रही थी पाकिस्तान को मिल जाएगी, मगर क्या हुआ, अनफिट भी हो गए मोहम्मद अली, इसलिए कि यंग हैं। टेस्ट Cricket जो है वो बहुत ही एक हैवी वेट किस्म का फॉर्मेट है, और अगर आप फिट नहीं हैं और अगर आप लंबे स्पेल्स के आदी नहीं हैं तो फिर ऐसा ही होता है। खुर्रम शहजाद ने लाजवाब बॉलिंग की है। एक तो उम्र छोटी है, दूसरा टेस्ट Cricket का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, और छह विकेटें ले जानी बहुत कमाल की बॉलिंग की है। इसलिए कि चले नए बॉल पे तो गेंद हिला, उसके बाद बहुत इंतजार करना पड़ा, मगर लगे रहे लगे रहे। अभी भी उनकी फिटनेस के इश्यूज हैं। मैं समझता हूं कि एक सौ छब्बीस सत्ताईस पे उन्होंने बहुत ओवर्स किए हैं, कोई आठ दस बारह ओवर्स जो हैं इस स्पीड पे बॉलिंग उनको करनी पड़ गई, क्योंकि टेस्ट Cricket जो है ना इसकी डिमांड्स अलग हैं। सो वो जो निप थी, वो जो पेस थी, जो कि पहले स्पेल में दिखी नए बॉल के साथ, वो आहिस्ता आहिस्ता जो थी वो फ्लैट होती गई। मगर फिर भी हिम्मत नहीं आ रही क्योंकि लिमिटेड सा ये बॉलिंग अटैक है पाकिस्तान का, और फिर भी मेहनत की और बेइंतहा मेहनत की, और पाकिस्तान के लिए एक मैसिव अच्छी एडिशन है खुर्रम शहजाद। देखिए, जब आप टीम की फाउंडेशन से खेलते हैं ना, और फाउंडेशन क्या होती है टीम की, एक अच्छा विकेट कीपर आपकी टीम का फाउंडेशन होता है, एक अच्छा लीडर आपकी टीम का फाउंडेशन होता है, आपके दो ओपनर्स टीम की फाउंडेशन होते हैं, दो फ्रंट लाइन फास्ट बॉलर्स आपकी टीम की फाउंडेशन होते हैं। और जितनी अच्छी टीम्स हैं दुनिया की, उनको देख लीजिए, उनके पास ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं ग्रेटनेस के वो मौजूद हैं। पाकिस्तान ने ऑन the other hand क्या किया, एक नया लीडर है, चले लर्निंग ऑन the job है शान मसूद, हम उनको ज्यादा कुछ नहीं कहते हैं क्योंकि लीडरशिप जो है उसने हैंड्स चेंज किए हैं, और जैसा भी कह लें एक लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ वो ऑपरेट कर रहे हैं। मगर उसके बाद क्या किया, आपके दोनों ओपनर्स जो हैं, एक अब्दुल्ला फॉर्म में नहीं है, सो एक तो फाउंडेशन आपकी हिल गई, और कई टेस्ट मैचेस से फॉर्म में नहीं, ऑस्ट्रेलिया में भी उनका कुछ कहानी ऐसी थी और बहुत ज्यादा दरार नजर आ रही है उनकी टेक्निक में, और वो ठीक होने का नाम नहीं लेती है। देखें ना, एक आप गलत शॉट खेलते हैं, दो दफा गलत आउट होते हैं, इन्होंने तो जैसे कि स्लिप कॉर्डन का ठेका ले लिया अनफॉर्चुनेटली, और कुछ करना पड़ेगा। इन स्विंग पे भी आउट हो रहे हैं, आउट स्विंग पे भी आउट हो रहे हैं। चलें ये माना कि जी प्रेशर था कि जल्दी से रन्स करने, मगर पंद्रह मिनट में आप कितने को रन्स कर लेते हैं बिफोर क्लोज ऑफ प्ले। इसी तरह से साइम अयूब हैं, यंग ओपनर हैं, टैलेंट तो है, मगर वही बात है कि अभी इमेच्योरिटी है। सो आपने ये ओपनर्स की फाउंडेशन जो है ये ठीक नहीं है पाकिस्तान की। फास्ट बॉलिंग की फाउंडेशन जो है वो आपने हिला दी, क्योंकि शाहीन अफरीदी भी नहीं खेल रहे हैं, नसीम शाह भी नहीं खेल रहे हैं, सो रुकीज के साथ आप, आप उतर गए। और जो सबसे बड़ा मसला है वो है स्पिनर का, क्योंकि अबरार अहमद को बहुत ज्यादा एक तरह से हाई एंड स्पिनर के तौर के ऊपर इंट्रोड्यूस किया गया, मगर वो कंडीशंस के स्पिनर है, वो ऐसी सरफेस या हर सरफेस के अभी स्पिनर नहीं है। सो पाकिस्तान की ये जो बॉलिंग अटैक, जो अब इसको मीडियोकर बहुत सारे लोग बॉलिंग अटैक कह रहे हैं और रिजल्ट्स बता रहे हैं कि मीडियोकर बॉलिंग अटैक हो गई है, इस पे इसलिए भी बहुत प्रेशर है क्योंकि एक कोई क्लास का स्पिनर नहीं है जो कि हर सरफेस में कुछ ना कुछ काम कर दे। अगर आउट नहीं तो कंट्रोल दिखाए, कंट्रोल नहीं है तो फिर कोई वेरिएशंस के साथ कोई बॉलिंग का मजा आए, या अपना जब उसका एक फेज हो, एक सेशन हो तो वो रन थ्रू कर जाए या वो विकेट्स ले। अब देखिए ना, अबरार हैं, मिस्ट्री बॉलर हैं, मगर टेल एंडर्स को वो कुछ भी नहीं कर सके। सो मिस्ट्री जो थी ना ऐसी, वो तो टेल एंडर्स के अगेंस्ट काम करनी चाहिए थी ना, क्योंकि शेन वॉर्न लेग स्पिनर, जब भी अच्छे कोई लेग स्पिनर्स हैं, यासिर शाह को आपने देखा, वो टेल एंडर्स को नहीं खड़ा होने देते थे, सकलैन मुश्ताक नहीं खड़ा होने देते थे, क्योंकि ये मिस्ट्री थी उनके दूसरे में। सो पाकिस्तान की ये मिस्ट्री बॉलर हैं, और अगर आप टेल एंडर्स को आउट नहीं करते हैं या वो लंबी लंबी पार्टनरशिप्स लगा देते हैं तो फिर आपका फायदा कुछ खास नहीं होगा। तो यहाँ पे भी पाकिस्तान को मार पड़ रही है। फिर ओवरऑल जो है टैक्टिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आज बड़ा ही ऑर्डिनरी दिन था, क्योंकि नए बॉल पे तो ज्यादा टैक्टिक्स की जरूरत नहीं थी, मगर जैसे ही पिच सबसाइड हुई वहां पे टैक्टिक्स, वहां पे स्पिरिटेड परफॉर्मेंस, वहां पे कुछ अलग करने की जरूरत थी। बहुत ज्यादा इनिंग्स को बांग्लादेश को एक ही फेज में, एक ही डायमेंशन में रन करने दिया शान मसूद एंड पाकिस्तान ने। सो, कुछ ज्यादा टैक्टिक्स नहीं बदले, कोई राउंड the wicket आके बाउंसर नहीं किए। You know, आपने सलमान अली आगा को पिछले मैच में सत्तर ओवर करवा दिए, इस इनिंग्स में ओवर ही नहीं किए उन्होंने। सो, ऐसे था कि जैसे कि हम प्रूव करना चाह रहे हैं कि नहीं वो ऑलराउंडर नहीं है, वो सिर्फ बैट्समैन है। तो पिछले मैच में तो क्योंकि हमारी टेक्निकल मिस्टेक हो गई थी कि एक फ्रंट लाइन स्पिनर नहीं खिलाया था, इसलिए इनको ओवर करने पड़ गए, मगर वो दो विकेट ले गए तीन ओवर्स में। सो यहाँ पे भी मार पड़ी है। और फिर साइम अयूब भी एक तरह से आपकी एक रिलीफ पहुंचा सकते थे विद बिट ऑफ मिस्ट्री, क्योंकि वो भी लेग स्पिन ऑफ स्पिन करते हैं, मगर उस तरफ भी निगाह नहीं गई। तो ओवरऑल मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ने ये मैच अपने लिए अब मुश्किल बना दिया। फिर नाइट वॉचमैन को भिजवा दिया, चले वो टीम के टैक्टिक्स हैं, मगर नाइट वॉचमैन भी कोई तरीके का होना चाहिए ना, वो तो विकेट ही छोड़ के बोल्ड हो गए। आपने देखा कि बांग्लादेश की जो सातवीं आठवीं नौवीं विकेट की परफॉर्मेंस थी, वो उसमें कामनेस थी, उसमें कॉमन सेंस थी, वो टेल के साथ भी खेले लिटन दास, और क्या कमाल की इनिंग्स खेले। देखा टेम्परामेंटली रॉक सॉलिड थे। और मुझे समझ नहीं आती है कि बांग्लादेश उनको सात नंबर पे क्यों खिलाता है, क्योंकि उनके पास हुक और पुल शॉट है, उनका डिफेंस बहुत अच्छा है, स्पिन को अच्छा रीड कर रहे थे अबरार को, और फिर उसके बाद फास्ट बॉलिंग को ठीक खेलते हैं, मगर पैनिक नहीं किया। छब्बीस पे छह पे क्या होता है, आपकी मेंटेलिटी चैलेंज होती है, As a batter, as a team. But क्योंकि पिछला मैच एक तो बांग्लादेश जीता हुआ था, एक सेल्फ बिलीफ था, दूसरा जैसी कंडीशंस जो है वो सबसाइड हुई, वो अच्छी हुई बैटिंग के लिए, तो लिटन दास और मिराज ने जो है उसका भरपूर फायदा उठाया और बहुत ही सलीके के साथ पार्टनरशिप लगाई। शायद वर्ल्ड रिकॉर्ड कर गए हैं कि छह विकेटें गिरी हो लेस देन फिफ्टी, उसके बाद डेढ़ सौ प्लस की पार्टनरशिप पहली दफा Cricket की हिस्ट्री में लगी। सो, इससे पता ये चलता है कि बांग्लादेश कितने कीन है कि ये सीरीज को दो सिफर से जीते हैं या ये जो लीड इन्होंने ली हुई है एक सिफर की, इसको जाने ना दें। सो, हर कोई फाइट कर रहा है और इसी वजह से यहां तक कहानी चली है। सो, पाकिस्तान के पास अब ऑप्शंस क्या हैं? देखिए दो विकेटें गिर गई हैं, सो इसका प्रेशर पड़ जाता है क्योंकि विकेटें गिरने से ही जो है वो पाकिस्तान में जो कैंप में जो है वो थरथली मचेगी। और इस वक्त जो है वो अब सिचुएशन ये है कि एग्रेसर से अब वो एक तरह से डिफेंस में उनकी एक एक माइंडसेट चला गया है, क्योंकि उन्होंने तो ये टेस्ट मैच बनाना था। तो अगर टेस्ट मैच बनाना है तो फिर नाइट वॉचमैन को भेजना नहीं चाहिए था, फिर जाके शान मसूद उसको हेड ऑन लेते उस सिचुएशन को, क्योंकि वहां पे अब क्या हुआ कि दो विकेटें गिरी हैं, वो नया दिन स्टार्ट करेंगे, नया बॉल है, एक तरह से डिफेंसिवली खेलेगा और पाकिस्तान के पास अब कोई और ऑप्शन नहीं है मासवाए कि वहां जाएं और कम अज कम जो है एक सौ सत्तर रन किसी ना किसी तरह से करें और लास्ट में फिर देखें बांग्लादेश क्या वो प्रेशर में बिल्ड हो जाता है या दो सिफर से ये सीरीज ले जाते हैं। बट जो भी है, पाकिस्तान जितना ज्यादा एक शेल में घुस जाएगा उतना ही ज्यादा पाकिस्तान को प्रॉब्लम्स होंगे, मगर फाइट करनी है और एंड तक करनी है। और मुझे ऐसा लग रहा था कि बांग्लादेश शायद दो इनिंग्स की टीम नहीं होगी, इनमें एक खास वजह से ये निचले नंबरों पे हैं टेस्ट Cricket में, मगर पाकिस्तान ऐसे लग रहा है कि बांग्लादेश से सीखे और सीखने की कोशिश करें, क्योंकि उसमें प्लानिंग भी बेहतर है बांग्लादेश की, उसकी एग्जीक्यूशन भी बेहतर है और टीम स्पिरिट बहुत अच्छी है। उसके बाद छब्बीस पे छह से जो यहाँ तक मैच ले गए हैं, इसका मतलब यही है कि पाकिस्तान को बहुत ज्यादा from team spirit point of view, from execution, from skill level जो है वो काम करना है। और बांग्लादेश ने यानी कि अजियत पहुंचाई हुई है इस सीरीज में पाकिस्तान को। सो, अब लास्ट के जो दो दिन हैं वो इंटरेस्टिंग हो गए। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये पिच इतनी सादा नहीं है, यहाँ पे कुछ ना कुछ गेंद हिलता है और और ज्यादा टफ होता जाएगा बल्लेबाजों के लिए। बट पाकिस्तान ने अब कोशिश पूरी यही करनी है कि किसी ना किसी तरह से एक सौ सत्तर दो सौ तक अपना टारगेट रखें, इनिशियली इसी जहन से खेलें और खुल के खेलें, नॉर्मल तरह से खेलें। अटैक करेंगे तो बांग्लादेश फिर फील्ड फैलाएंगे, फिर सिंगल्स मिल जाएंगे। मगर अगर इसी तरह से शेल में घुसे रहे और ये कि मैं आउट ना हो जाऊं, आउट ना हो जाऊं, तो फिर आउट भी हो जाएंगे और मैच भी हाथ से निकल जाएगा।